so last video में हमने देखा कैसे आप यूज कर सकते हो django ORM object relational mapper और यह कैसे आपको database से data read करवाता है बल्की modify भी करवाता है okay so try to understand django ORM and admin section यह है developer section okay user admin section उ यूज नहीं करेगा ना कि वो django shell उ यूज करेगा okay so in this video हम बनाएंगे user के लिए a front end और उस front end data आएगा सीधा backend से so morning guys welcome once again welcome to kcp and welcome to this django section 2 series welcome back okay so server चल लहा है localhost is open localhost colon 8000 http लगाने इस जर्वन नहीं है अगर मैं से home page दे हूँ which is localhost colon 8000 and अदर आवाता हूँ so यह आया है django का home page because हमने यह भी url add नहीं किया i hope you remember django section 1 okay so अब set करते है django के urls okay okay so अब मैं आता हूँ अपने atom text editor में यह है मेरा app which is मेरे app का नाम है data underscore app project folder का नाम है info underscore project okay यह है mail urls.py यहां पे यह भी url.py नहीं है सिवाए default के okay इसलिए वो ऐसा home page देहा रहा है now सब सब सबसे पहले step हो रहा है जब भी आप बनाते हो उसको settings.py में register करवाना which is this okay दूसर step है अगर आप वो app बुलाना है तो app में urls.py एक file बनाना right click new file urls.py तो एक file बन गई और इस file में जो भी data है उस ओ में urls में register करवाना okay so यह है to get folder urls.py और यह है move app का urls.py इस मैं करता हूँ यहां से copy और यहां करवाता हूँ paste यहां पो हमेशा करना है जैंको मैं paste okay और admin कोई काम नहीं है यहां पे and this now एक url add करवाना है क्योंकि वो url कॉल करेगा हमारे app के urls.py तो यह कहला जाता है main url okay so अगर मैं यहां लेदू main url file okay यह main url file है यहां पे यहां आता हूँ paste ctrl v इस ओकर और मैं यहां से delay and that's it okay so मैं ऐसा चा डालू की मेरे app का urls.py call हो जाया है so मैं इस ओ रखता हूँ empty क्योई मैं home page अपनी app से बुलाना चाहा हूँ okay इस ओ मैं रखता हूँ empty now loser step i hope you remember section number one okay so include दूसर स्टैब है जैंगो यूर्ल से include or import करवाया now include parenthesis open then close course के अंदर app का नाम data underscore app क्योंकि हमारे app का नाम यह है यहां पे हमारा app now app के अंदर है url so dot अंदर जाने के लिए python में यूसकर है dot url okay so that's it यह हमारा app का urls dot by registered हो गया है now जब भी localhost colon 8000 डलेगा तो सबसे पहले वो यह करेगा which is blank और urls app के url को वो import करवा देगा which is this okay now यहां पे भी connect कर रहे है which is just a second इस ओकर हमने copy then inside urls pattern paste indentation लूब कंपसरी नहीं है जो इस स्क्वेर बेंट है so अब इस ओकर हैं डिलीड नौ इस ओकर हैं डिलीड ओके so अगर मैं यहां डाल दू फर्स्ट ओके फर्स्ट ही जगे मैं डालूगा अब क्या बुलाए उसके लिए हमें व्यूज बनाना पड़ेगा so अपने एप में मैं व्यूज में जा रहा हूं गया व्यूज और इसमें इंपूर्ट करवाता हूं जैंगो.http से http response अभी टेस्टिंग परपस के लिए सो मैं इसमें लगाऊंगा टेस्टिंग रिक्वेस्ट भेजना कंपल सरी है प्रेंथिसस एस आर्गुमेंट प्रेंथिसस के अंदर कोलन जनेंटर रिटर्न बेसे अफ जैंगो आई होप यू रिमेंबर पैंथिसस ओपन दिन क्लोस विदं कर वारे है है HTTP response इसके अंदर आएगा HTML code HTML code अब जो चाहिए वो ले सकते हूँ टाहिए वारे सिर्डी टाहिए पर्टिसस में आव पर्टॉल अ views.py so views.py जो इकरेंट वर इसे इंपोर्ट करवाई method अना विच इस टेस्टिंग और स्टेस्टिंग यहां पास कर दी है विच इस ओके सो इसमें बाद में आते हैं सबसे पहले हम अपना पेज करते हैं एर्र तो आए गही क्यों हमारा url है hello forward slash okay server चल नहीं रहा है run server refresh तो यहां पर आगे हैं और टेस्टिंग फर्परसेश और यह ऐसा क्यों आया है okay तो सबसे पहले जैंगो के steps क्या होते हैं तो यह है main urls.py आप यहां पर देख सकते हो main info underscore project यहां पर main urls.py उपन है सबसे पहले जैंगो जाते हैं अपने main urls.py आप यहां यहां चेक करेगा which is home page okay then include करेगा app का नाम dot urls okay so app के urls वो import करेगा इसका मतलब है website और domain name क्यों हमारे case में है localhost colon eight thousand forward slash okay then उसने इस पो इंपोर्ट किया फिर वो गया app वानी urls.py में okay so हमारा url था localhost colon eight thousand power slash hello अगर हमने hello डाला सब्सक्राइब में okay so वो method बलाएगा कहां से व्यूस से टेस्टिंग एक मैथड है व्यूस.py में यस टेस्टिंग एक मैथड है और टेस्टिंग मैथड कर रहा है http response और यह रहा उसा http code पतलब html code okay so यह ऐसा response टेस्टिंग मैथड विटन कर रहा है तो जैसे हमने यह वाला URL डाला तो हमें output मिला now homepage इलिए डिलेट कर दो इसको भी refresh error देगा page not pound तो इसमें दो URL है पहला है admin और दूसरा है blank तो हम इसमें प्लेंक पास करेंगे और हमें testing purposes वापस में लिए आएगा तो यह है home page किसका हमारे app का तो next video में देखने हैं कैसे अब डेटाबेस ते डेटावीड करेंगे किसमें अपने व्यूस डॉट पी वाए में और कैसे उस और अपने http response इसाथ कनेक्ट कर सकते हैं so that's it for this video thanks for watching my phone